Aaj ki is video में मैं आपको बताऊंगा कि आप phonepe wallet से अपने बैंक अकाउंट में ज़ीरो चार्जेस में बिल्कुल free में ट्रांसफ़र कैसे करें। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको दो तरीके बताने वाला हूं। चलिए मैं शुरू करता हूं। पहला जो तरीका है, आप अपने वॉलेट से किसी फ़ोनपे मर्चेंट को ट्रांसफ़र कर दीजिए। अगर आपके पास है तो आप अपने फ़ोनपे मर्चेंट पे ट्रांसफ़र कर लीजिए, अगर नहीं है तो किसी शॉप पे चले जाइए, किसी दुकान पे चले, किसके अगर दोस्त के पास हो तो आप मर्चेंट पे ट्रांसफ़र कर दीजिए। फ़ोन पे मर्चेंट होना चाहिए, तभी आपका वॉलेट से ट्रांसफ़र होगा। अगर अदर्स कोई स्कैनर पे आप मल्टी स्कैनर पे स्कैन करके ट्रांसफ़र करने की कोशिश करेंगे तो आपका जो फ़ोन पे वॉलेट है इससे ट्रांसफ़र नहीं होगा, आपके यूपीआई आईडी से ट्रांसफ़र होगा। मतलब बैंक अकाउंट से जो लिंक है आपके बैंक अकाउंट फ़ोन पे से, उसमें से लिंक आपका ट्रांसफ़र होगा। तो चलिए उसको भी मैं एक बार प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ आपको। चलिए मेरे पास एक स्कैनर है, देखिए ये पहले मैं मल्टी स्कैनर को स्कैन करके दिखाता हूँ। देखिए मल्टी स्कैनर जैसे ही मैंने स्कैन किया तो ये यूपीआई का आईडी दिखा रहा है केवल, जिससे हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर हम फ़ोन पे, जो फ़ोन पे मर्चेंट है, केवल फ़ोन पे, ओनली फ़ोन पे है, कोई मल्टी स्कैनर नहीं है, केवल फ़ोन पे स्कैनर है, उसको हम स्कैनर करते हैं, स्कैन करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपका वॉलेट और यूपीआई दोनों तरीका यहाँ पे दिखा रहा है। दोनों हमारा अकाउंट यहाँ पे शो कर रहा है। हम वॉलेट से भी पे कर सकते हैं और अपने यूपीआई आईडी से भी पे कर सकते हैं। तो हमें अगर वॉलेट से पैसे निकालना है तो वॉलेट से हम पे कर देंगे तो हमारा वहाँ से कैश ले लेंगे, तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। और दूसरा जो तरीका है, दूसरा तरीका भी मैं बता रहा हूँ। दूसरे तरीका जो है, पहले हम अपने बैंक अकाउंट लिंक, अपने बैंक का बैलेंस चेक कर लेंगे कितना है। चलिए हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं अपने बैंक का बैलेंस। यहाँ पे हम अपना यूपीआई पिन डालेंगे और ओके करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा जो बैंक बैलेंस है अभी एक हज़ार आठ सौ छियानवे रुपये छप्पन पैसे हैं।
अब हम आपको अपने phonepe wallet से बैंक में ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ। तो इसके लिए आपको देखिए फ़ोनपे के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क है, आप उस क्वेश्चन मार्क को क्लिक करेंगे, क्वेश्चन मार्क के ऊपर टैप करेंगे। टैप करने के बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पे देखिए प्रोफाइल लिखा हुआ है, इस प्रोफाइल के ऊपर आप टैप करेंगे। यहाँ पे आप पेमेंट मेथड पे टैप करेंगे और यहाँ पे wallet and PhonePe gift card पे आप टैप करेंगे। और यहाँ पे आप phonepe wallet पे टैप करेंगे। और यहाँ पे आप यहाँ पे आप रीएक्टिवेट क्लोजिंग phonepe wallet पे आप टैप करेंगे। टैप करने के बाद नीचे ऑप्शन जो how do I close my PhonePe wallet पे आप टैप करेंगे। टैप करने के बाद इस यहाँ पे आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा क्लोज वॉलेट। तो आप क्लोज वॉलेट से पहले आप अपना कंफर्म कर लीजिए कि आपका बैंक अकाउंट आपके फ़ोन पे से लिंक है कि नहीं। अगर लिंक नहीं है तो आप पहले बैंक अकाउंट लिंक करेंगे, फिर आपका वॉलेट का पैसे बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पे आप क्लोज वॉलेट पे टैप करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिया हुआ है, तो आपका जो बीच वाला ऑप्शन है विड्रॉल वॉलेट बैलेंस पे आप क्लिक करके इसे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको कंफर्म डीएक्टिवेट वॉलेट पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे भी ऑप्शन मिल जाता है गो बैक जाने की और डीएक्टिवेट वॉलेट करने के लिए। तो आप डीएक्टिवेट वॉलेट पे टैप करेंगे और यहाँ पे कंफर्म करने के लिए आप येस पे टैप करेंगे। येस पे टैप टैप करते ही आपका जो वॉलेट का बैलेंस है वो आपका बैलेंस बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएगा और आपका वॉलेट बंद हो जाएगा। तो दोस्तों आपको एक बात और ध्यान रखना है यहाँ पे, अगर आपने वॉलेट बंद कर दिया, आपके जो भी ट्रांजैक्शन होंगे, मतलब जो आपके पास पैसे आएंगे, अगर कोई भेजता है आपको तो आपके वॉलेट पे नहीं आएगा, सीधे आपके बैंक अकाउंट में जाएगा।
ठीक है दोस्तों, तो आप ऐसे अपना बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए आप हम अपना बैलेंस दिखा देते हैं अपने बैंक अकाउंट में जाके। तो इसे हम डन कर देंगे। यहाँ पे व्यू डिटेल्स पे क्लिक करके आप डिटेल्स भी देख सकते हैं। तो चलिए एक बार डिटेल्स हम दिखा देते हैं व्यू डिटेल्स पे क्लिक करके। ये देखिए phonepe wallet का जो दो सौ रुपया है ये ट्रांसफ़र हो चुका है। तो हम बैक जाएंगे, यहाँ पे डन कर देंगे। यहाँ से हम बैक जाएंगे, अपने होम पेज पे जाएंगे, एक बैंक बैलेंस पे टैप करेंगे। यहाँ पे जो हमारा बैंक एक्टिवेट है, लिंक है, वहाँ पे हम टैप करेंगे। यहाँ पे हम यूपीआई पिन डालेंगे और ओके पे टैप करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो अभी करंट बैंक, बैंक का बैलेंस है वो दो हज़ार नौ छियानवे रुपये छप्पन पैसे हैं। और इससे पहले जो हमारा बैंक का बैलेंस था वो एक हज़ार आठ सौ छियानवे रुपये और छप्पन पैसे थे, मतलब अट्ठारह सौ छप्पन छियानवे रुपये छप्पन पैसे थे। अब दो सौ रुपये जुड़ के हो गया है दो हज़ार छियानवे रुपये और छप्पन पैसे। तो हमारा जो दो सौ रुपये वो ट्रांसफ़र हो चुका है। तो आप भी ऐसे अपना वॉलेट बैलेंस आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट में। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है। प्रॉब्लम ये है, अगर आपने अपने वॉलेट को बंद कर दिया तो आपका वॉलेट दोबारा रीएक्टिवेट करने के लिए आपको छः महीना वेट करना पड़ेगा। छः महीने के बाद ही आपका वॉलेट रीएक्टिवेट हो सकता है, इससे पहले नहीं। अगर आप जो ट्रांसफ़र कर रहे हैं वॉलेट से अपना बैलेंस, वो ट्रांसफ़र आपको कम से कम तीन से नौ दिन के अंदर ट्रांसफ़र होंगे, तुरंत ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगा और होगा भी नहीं यहाँ पे। आ, तो आप जो पहला तरीका है आप उसे यूज़ कीजिए, इसे ना यूज़ करें। आप भी ऐसे अपना वॉलेट का बैलेंस बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी free में। आपको ये दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा के ऑल को सिलेक्ट कर लें।